Hello everyone, welcome to my channel. मैं महेश राय स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल में। आज हम जिस विषय पे बात करेंगे उनका नाम है ज़िया फ़रीदुद्दीन डागर। इनका जीवन परिचय और संगीत में इनका योगदान। तो इनका जन्म 15 जून 1932 उदयपुर, मृत्यु 8 मई 2013 में मुंबई में हुआ। भारत के मशहूर ध्रुपद गायक थे। ये कौन थे? ये जो थे वो ध्रुपद गायक थे। शानदार ध्रुपदिया गायक उस्ताद जियाउद्दीन डागर के बेटे फ़रीदुद्दीन ने अपने दिवंगत भाई जिया मोहिउद्दीन डागर मशहूर रुद्रवीणा वादक के साथ मिलकर ध्रुपद शैली के गायन को पुनर्जीवित करने में अहम भूमिका निभाई है। इनका जो जीवन परिचय है, फ़रीदुद्दीन का जन्म 15 जून 1932 को राजस्थान के उदयपुर में हुआ था, जहां उनके पिता उदयपुर के महाराणा भूपाल सिंह के दरबार में संगीतज्ञ थे। फ़रीदुद्दीन ने देश विदेश के कई बड़े उत्सवों में अपनी कला का प्रदर्शन किया था। उन्हें संगीत की शिक्षा अपने पिता उस्ताद जियाउद्दीन खां साहब से ली थी। पिता ने उन्हें ध्रुपद गायन और वीणा वादन में प्रशिक्षित किया। पिता की मृत्यु के बाद उन्होंने अपने बड़े भाई से शिक्षा संगीत की शिक्षा ली। उस्ताद ज़िया फ़रीदुद्दीन डागर उस परिवार से हैं जिसने 19 पीढ़ियों तक ध्रुपद गायकी को आगे बढ़ाया। उस्ताद ने ध्रुपद को लोकप्रिय बनाने के लिए अनेक प्रयास किए। उन्होंने बड़ी संख्या में देश विदेश में कॉन्सर्ट किए, वर्कशॉप की। वे 1980 में ऑस्ट्रेलिया में निवास करने लगे। इस दौरान उन्होंने फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया में ध्रुपद की तालीम देनी शुरू किया। तभी कुछ समय के लिए वे भोपाल आए। उस समय सांस्कृतिक सचिव अशोक वाजपेयी ने उस्ताद के सामने ध्रुपद गुरुकुल शुरू करने का प्रस्ताव रखा, जिसे उन्होंने मान लिया और फिर उन्होंने यहाँ ध्रुपद की तालीम देना शुरू किया और भारत वापस आ गए। उन्होंने ध्रुपद केंद्र में 25 साल तक ध्रुपद की तालीम दी। कितने साल तक उन्होंने दी? 25 साल तक उन्होंने ध्रुपद की तालीम दी। वे आईआईटी बॉम्बे के ध्रुपद संसार में पांच साल तक अतिथि अध्यापक गैस गै, गैस फैक्ट्री भी रहे, गैस फैकल्टी भी रहे। उनका जो स्वभाव है, वे डागर घराने के अन्य कलाकारों के भांति ही फकीरी प्रकृति के कलाकार थे। मन में आया तो दो मीठे बोल पर और लड्डुओं में रात भर गा दिया, अन्यथा लाख रुपए को भी ठुकरा दिया। भोपाल ध्रुपद केंद्र में संगीत साधना कर रहे बिहार निवासी मनोज कुमार को दो वर्ष तक उस्ताद का सानिध्य प्राप्त हुआ। उन्होंने कहा, सीखना, सिखाने का अद्भुत तरीका था उनका, बहुत प्यारे से, प्यार से सिखाते थे। मुझे तो उस वक्त कुछ आता नहीं था, बस उनको सिखाते हुए देखता था। वे सबसे पहले स्वर की तैयारी कराते थे। गायकी में स्वर स्थान महत्वपूर्ण होता है। स्वर स्थान की तैयारी के बाद सामवेद की ऋचाएँ जो ध्रुपद में गाई जाती हैं उसे सिखाते थे। भोपाल ध्रुपद केंद्र में ही दीक्षा ले रहे मनीष कुमार कहते हैं, वे हमारे दादा गुरु थे। उस्ताद के बारे में उनके सिखाने की शैली के बारे में अपने गुरु उमाकांत गुदेचा और रमाकांत गुंदेचा से अक्सर सुना करते थे। लगभग वही चीजें उसी शैली में हमारे गुरु भी सिखाते हैं, इसलिए हम यह नहीं कह सकते कि वे अब नहीं रहे। उनका शरीर भले ही ना रहा हो, शरीर तो नक्श है, लेकिन उनकी कृति तो हमारे हमेशा रहेगी और हमारा मार्गदर्शन करेगी। जयपुर से लगाव। वे हर साल मुहर्रम के अवसर पर जयपुर जाया करते थे। वे अपने घराने के कलाकारों के साथ रामगंजा की घोड़ा निकास रोड स्थित बाबा बहराम खां की चौखट पर रहकर मुहर्रम के नियम कायदों का निर्वहन किया करते थे। जयपुर की सुनीता अमीन ने भी उनसे ध्रुपद गायन की गहन शिक्षा ली। अपनी इसी शिक्षा के साथ मिलकर वे यहाँ वे खो नोगोरियान में ध्रुपद पीठ स्थापना में लगे थे। जयपुर ध्रुपद के इस योगी की साधना का केंद्र बनाने से तो रह गया, लेकिन उनकी कला और उनके द्वारा स्थापित की गई परंपराओं का यह शहर हमेशा गवाह रहेगा। सम्मान और पुरस्कार, उन्हें क्या क्या सम्मान मिले, कौन कौन से पुरस्कार मिले। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा उन्हें तानसेन सम्मान दिया जा चुका है। मध्य प्रदेश के द्वारा तानसेन सम्मान उन्हें दिया जा चुका है। 1994 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित हो चुके हैं वो। और उन्हें भारत सरकार द्वारा 2012 में पद्म श्री सम्मानित करने की घोषणा की गई, पर उन्होंने सम्मान लेने से इनकार कर दिया। उनका कहना था कि सरकार ने सीनी सीनियरिटी को नजरअंदाज करते हुए उनके उनसे जूनियर ध्रुपद गायकों यह सम्मान पहले ही दे दिया था। अच्छा, निधन। प्रख्यात ध्रुपद मतलब कि इसका मतलब है कि उनसे जूनियर जो थे, यहाँ पे उनका क्या 2012 में पद्मश्री से सम्मानित कर, करने की घोषणा की गई, पर उन्होंने सम्मान लेने से इनकार कर दिया था। उनका कहना था सरकार ने सीनी सीनियरिटी को नजरअंदाज करते हुए उन्हें उनसे जूनियर ध्रुपद गायकों यह सम्मान पहले ही दे दिया था। मतलब कि उनसे जो जूनियर थे उनको पहले ही ये सम्मान दे दिया गया था, इसलिए उन्होंने इसको नजरअंदाज कर दिया, पद्मश्री पुरस्कार नहीं लिया। निधन। प्रख्यात ध्रुपद गायक उस्ताद ज़िया फ़रीदुद्दीन डागर का मुंबई में 8 मई 2013 को निधन हो गया। 8 मई 2013 को उनकी मृत्यु हो गई। वह 80 वर्ष के थे और कुछ समय बीमार थे। उस्ताद जियाउद्दीन फ़रीदुद्दीन डागर ने इंतकलाब की खबर से इंतकाल सॉरी इंतकाल की खबर से दिल को यकीन दिलाना मुश्किल हुआ कि ध्रुपद की सबसे बुलंद आवाज़ खामोश हो गई। उस्ताद की सबसे बड़ी उपलब्धि यह रही कि उन्होंने संगीत के दामन में सबसे ज़्यादा सितारे जड़े। उनके शागिर्द पंडित उमाकांत, रमाकांत गुदेचा, पंडित ऋतिक सन्याल, उदय भवालकर, पुष्पराज पुष्पराज कोष्ठी आज ध्रुपद के ऐसे बेनजीर हीरे हैं जिनकी चमक से दुनिया भर में ध्रुपद को रोशन किया है। उस्ताद ने स्वयं तो गुणी उस्ताद ने स्वयं तो गुणी शिष्य तैयार किए ही, साथ ही भोपाल स्थित गुदेचा बंधुओं के ध्रुपद संस्थान का भूमि पूजन कर उन्होंने नए चिरागों को रोशन करने की ज़मीन में बीज भी डाल दिए। आज ध्रुपद संस्थाएँ संस्थान में जो देश विदेश शागिर्दों का गुलदस्ता महकने लगा है, उसकी जड़ें उस्ताद ने ही सींची हैं। तो ये था उनका जीवन परिचय पूरा। ध्रुपद के बहुत बड़े गायक रह चुके हैं ध्रुपद के हम्म, और ध्रुपद के लिए उन्होंने बहुत सारा काम किया और 19 19 पीढ़ियों से इनकी 19 पीढ़ियाँ चलती हुई आ रही हैं, ध्रुपद गाती हुई आ रही हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जीवन परिचय इनका अच्छा लगा होगा, संगीत में योगदान अच्छा लगा होगा। और अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, कोई प्रॉब्लम है वो भी बताइए। और धीरे धीरे करके सारी वीडियो मैं डालता रहूँगा और मुझे उम्मीद है आपको अच्छा लगा। Thank you everyone.